Hello everyone, good morning to all of you, welcome to logic Pathshala. आज के इस video में हम कवर करेंगे नाइनटीन्थ ऑफ July 2022 के important current affairs के क्वेश्चंस। इस video का जो PDF है वो आप लोगों को टेलीग्राम पर मिल जाएगा, लिंक आपको दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो चलिए फ्रेंड्स, इंपॉर्टेंट सेशन को शुरू करते हैं एक मोटिवेशन कोट से। Nobody can go back and start a new beginning, but anyone can start today and make a new ending. तो देखिए, कोई भी है वापस तो नहीं जा सकता है कि हम पिछले, अगर हमसे कुछ भी रह गया हो तो हम वापस से पास्ट में चले जाएं और फिर से स्टार्ट कर दें, ऐसा तो नहीं हो सकता। लेकिन ऐसा हो सकता है कि हम आज से वो काम शुरू करें और एक, एक नई एंडिंग को क्रिएट करें। तो इसलिए जो काम आपका हो गया है या जो चीज़ आपसे होनी थी वो आप नहीं कर पाए, उस चीज़ को छोड़ें एंड then आगे बढ़ना शुरू करें, उस काम को फिर से शुरू करें। ये नहीं कि ये सोचते रहे खाली कि अच्छा ये नहीं हुआ है, काश ये हो जाता, ऐसा बिल्कुल भी ना सोचें। तो हमेशा आपको अपने आज के ऊपर और अपने फ्यूचर के ऊपर ध्यान देना है, ना कि अपने पास्ट के ऊपर। तो चलिए फ्रेंड, इस इम्पॉर्टेंट सेशन को शुरू करते हैं क्वेश्चन फर्स्ट से। Which country launched an aviation passenger charter to help passengers know their rights? तो जो पैसेंजर्स हैं उनके अधिकारों को जानने में मदद करने के लिए किस देश ने एविएशन पैसेंजर चार्टर को लॉन्च किया है? सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, यूनाइटेड किंगडम ने लॉन्च किया है एविएशन पैसेंजर चार्टर। अब इसकी मदद से देखिए क्या होगा कि एयरपोर्ट पर पैसेंजर्स को जो प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती है वो यहाँ जान सकेंगे कि क्या उनके राइट्स हैं, किसका वो यूज़ कर सकते हैं, जिसकी मदद से वो जो भी प्रॉब्लम्स आती हैं वो उसको सोल-, उसका सॉल्यूशन वो यहाँ पे ले सकती हैं, या कह लीजिए उन्हें वो प्रॉब्लम फेस नहीं करनी पड़ेगी। क्योंकि जब हम अपने राइट्स के बारे में हमें पता होगा तो हम आसानी से अपने राइट्स को यूज़ कर सकते हैं। It has been developed by the British government in partnership with the aviation sector and travel industry. तो ये तो सिंपल हो जाएगा, तो हमें कंट्री ध्यान रखनी है कौन सी है, यूनाइटेड किंगडम। अब फ्रेंड्स इंटरनेशनल न्यूज़ की बात आती है तो देखिए रिवीजन, चलिए फिर रिवीजन कर लेते हैं थोड़ा सा। केतांजी ब्राउन जैक्सन, भाई इनका नाम आपने ज़रूर सुना होगा, ये फर्स्ट ब्लैक वुमेन बनी है जो कि यूएस की सुप्रीम कोर्ट में, अ, मतलब पहली वो-, अ, पहली ब्लैक वुमेन, अ, एज अ जज बनने वाली कौन बनी है, केतांजी ब्राउन जैक्सन। इसके अलावा देखिए जो फूजियान है ये चाइना का तीसरा most advanced domestically built aircraft carrier है जो कि अभी हाल ही में लॉन्च हुआ। इसके बाद अपीडा ने ऑर्गेनाइज किया मैंगो फेस्टिवल कहाँ पर, बहरीन में, ताकि जो मैंगोज़ के एक्स-, मैंगो का एक्सपोर्ट है यानी जो उसका निर्यात है उसको क्या कर सकें, बूस्टअप कर सकें, बढ़ा सकें उसे।
वर्ल्ड का पहला राइट टू रिपेयर लॉ ये किसने, कहाँ पे पास हुआ था? न्यूयॉर्क के लेजिस्लेचर के द्वारा इसे पास किया गया था। तो फ्रेंड्स देखिए, आपको अब रिवाइज भी हो गई होंगी न्यूज़, तो मैं आपको रिवीजन ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करती हूँ कि रिवीजन कराऊँ, जिससे आप पुराने जो current affairs हैं ना वो बिल्कुल भी ना भूलें। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। Which of the following will launched the mapping and exchange of good practices initiative for mainstreaming millets in Asia and Africa? इनमें से कौन एशिया और अफ्रीका में बाजरा को मुख्य धारा में लाने के लिए mapping and exchange of good practices पहल को शुरू करेगा? सही आंसर है देखिए फ्रेंड्स, नीति आयोग और वर्ल्ड फूड प्रोग्राम। तो ये दोनों ही इस, ये जो mapping and exchange of good practices है इसे शुरू करेगा। तो आपका आंसर होगा both A and B is the right answer. अब देखो फिर दोनों ऑर्गेनाइजेशन की मदद से क्या होगा कि जो मिलेट है, मिलेट मतलब हो गया बाजरा, बाजरे के उत्पादन और इसका जो कंजप्शन है इसको बढ़ाने के ऊपर दोनों के दोनों ऑर्गेनाइजेशन ध्यान देगी। इस कार्यक्रम का उद्घाटन किसने किया? जो नीति आयोग के अभी वाइस चेयरमैन बनी हैं सुमन बेरी, वो है, वो जो है वो इस कार्यक्रम को जो है इस कार्यक्रम को उन्होंने वो इनॉग्रेट करेंगे। तो ये भी हमें ध्यान देना है कि जो प्रोग्राम है इसे इनॉग्रेट कौन करेंगे? सुमन बेरी। अगला क्वेश्चन देखिए, the Indian Navy's Kilo class submarine was decommissioned from service on 16 July 2022 after 35 years in service. अभी हाल ही में देखो इंडियन नेवी की एक सबमरीन है जिसको सेवा से हटाया गया है, उसे डीकमीशन किया गया है। उसका हमें नाम बताना है शिप का, तो उसका नाम है I N S Sindhu ध्वज। तो I N S Sindhu ध्वज हाल ही में देखिए इसको क्या किया गया है, डीकमीशन किया गया है। इसे 1987 में नेवी में कमीशन किया गया था। सिंधु ध्वज ने 1986 और 2000 के बीच में रशिया से हासिल की गई 10 किलो श्रेणी की ये पनडुब्बियों में से एक थी। इसे कहाँ से एक्वायर किया गया था? रशिया से। It was the only submarine to be awarded the chief of the naval staff rolling trophy for innovation. किसके द्वारा इसे अवार्ड मिला था? प्राइम मिनिस्टर मोदी जी के द्वारा। और अभी से हाल ही में डीकमीशन किया गया। तो आपको देखो ध्यान क्या-क्या रखना है, आपको एक तो इसका नाम ध्यान रखना है और इसे कौन से ईयर में कमीशन किया गया था, ये जो ईयर है 1987, ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। अब देखिए इंडियन नेवी की बात ही होती है तो इंडियन नेवी जो है आ, नेवल ब्रांच है इंडियन आर्म्ड फोर्स की। जो प्रेसिडेंट है हमारे भारत के वो सुप्रीम कमांडर हैं ऑफ द इंडियन नेवी के। इंडियन नेवी की बात करते हैं तो इसका जो मोटो है वो है शम नो वरुणः, मतलब may the lord of water be auspicious unto us.
इसकी स्थापना 26 जनवरी 1950 को हुई थी। हेडक्वार्टर है इंडियन नेवी का न्यू दिल्ली में। कमांडर इन चीफ कौन है? प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद जी। और नेवल स्टाफ के जो चीफ हैं उनका नाम है एडमिरल आर हरि कुमार। तो ये फ्रेंड छोटे छोटे पॉइंट्स हैं जो कि हमें इंपॉर्टेंट हो जाते हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। अगला क्वेश्चन देखिए, India's first ever under water metro train to be set up in which city? Bharat की पहली अंडर वाटर मेट्रो ट्रेन किस शहर में स्थापित की जाएगी? सही आंसर है फ्रेंड्स कोलकाता में जो है वो इसे स्थापित किया जाएगा। ये जो मेट्रो लाइन होगी ना, ये पूरी 10.8 किलोमीटर लंबी होगी। इसका जो क्रूशियल पार्ट होगा यानी जो अंडर वाटर टनल के अंदर होगा वो लगभग 520 मीटर का रहेगा। ये इनिशिएटिव भारत की यूरोस्टार ट्रेन का एक वर्जन है जो कि यूनाइटेड किंगडम में लंदन और फ्रांस में पेरिस के बीच में यात्रा करती है। तो उसी के, उसी को देखते हुए या आप कह लीजिए उसी, उसी इनिशिएटिव को शुरू करने की ये एक पहल है भारत में। और पहली अंडर वाटर ट्रेन कहाँ पर इसको सेटअप किया जाएगा? तो फ्रेंड्स आपका आंसर रहेगा कोलकाता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which state government has partnered with United Nations Development Programme for data and climate resilient agriculture? तो कौन से राज्य की सरकार ने जो है वो data in climate resilient agriculture के साथ में पार्टनरशिप करी है? सही आंसर है फ्रेंड्स यहाँ पे Telangana. Telangana is the right answer. अब देखिए इसकी मदद से ना फार्मर्स को, मतलब इसकी वजह से फार्मर्स को हेल्प मिलेगी। जो data in climate resilient agriculture है ये क्या है, अपनी तरीके का एक डिजिटल सॉल्यूशन है जिसका उद्देश्य है कि जो फूड सिस्टम है, जो फूड सिक्योरिटी है उसको स्ट्रेंथन करना और इसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जाएगा। इसमें किसानों को उनकी जो फसल है और उन, उनकी जो, उनकी फसल के साथ साथ उनके जो पशु हैं उस पर क्लाइमेट चेंज का क्या जो इफ़ेक्ट पड़ता है उसको भी कम करने में ये मदद करेगा। तो इसी के लिए यूएनडीपी ने पार्टनरशिप करी है यहाँ पर किसके साथ, तेलंगाना स्टेट के साथ। बात करते हैं फ्रेंड्स यूएनडीपी की, यानी यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम। इसका काम देखो क्या है, इसका काम है कि जो कंट्रीज़ हैं उनमें गरीबी को ख़त्म करना और सस्टेनेबल डेवलपमेंट, साथ ही में साथ ह्यूमन डेवलपमेंट ग्रोथ करने में उनकी मदद करना। इसकी स्थापना हुई थी 22 नवंबर 1965। हेडक्वार्टर है इसका न्यूयॉर्क यूएस में और इसके पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली। तो बहुत बार देखिए ये जैसे ऑर्गेनाइजेशन है ना, इनका आप लोगों से हेडक्वार्टर पूछ लेते हैं, तो थोड़ा सा आप लोग ना ऑर्गेनाइजेशन के हेडक्वार्टर के ऊपर ज़रूर ध्यान दें।
अगला क्वेश्चन है, which state has become the first and only state in India to have its own internet service? कौन सा राज्य अपनी इंटरनेट सेवा रखने वाला भारत का पहला और एकमात्र राज्य बन गया है? सही आंसर है फ्रेंड्स देखिए केरल। तो ऐसा करने वाला केरल जो है वो पहला राज्य बना है। इसकी अनाउंसमेंट तब की गई जब Kerala fibre optic network limited ने रिसीव किया इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर का लाइसेंस डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशंस थे। उसके बाद जब ये लाइसेंस उनको मिल गया तब इसकी अनाउंसमेंट की गई। अब देखिए जो Kerala fibre optic network scheme है ना, इसकी मदद से स्टेट में जो बीपीएल फैमिलीज़ हो गई या कह लीजिए आप थर्टी थाउजेंड्स जो गवर्नमेंट ऑफिसेज हैं वहाँ पर फ्री में इंटरनेट प्रोवाइड किया जाएगा इसकी मदद से, जो ये स्कीम यहाँ पे केरल में शुरू हुई है। अब यहाँ पे बात आती है देखो फ्रेंड्स केरल की, तो केरल से जुड़े कुछ स्टैटिक जीके के क्वेश्चंस को करते हैं, जैसे कि केरल में सीएम कौन है? पिनरई विजयन, और केरल में गवर्नर हैं आरिफ मोहम्मद खान। नेशनल पार्क में है Anamudi Shola national park, Eravikulam national park. इसके अलावा इंपॉर्टेंट है पेरियार और साइलेंट वैली। केरल में जो इम्पोर्टेंट डैम है वो है इडुक्की, ये सबसे ज़्यादा पूछा जाता है, जो कि है पेरियार रिवर पे। एक और ध्यान रखो, मुल्ला पेरियार जो ग्रेविटी डैम है ये भी पेरियार रिवर पे है, ये ज़्यादा पूछते हैं आपके केरल स्टेट से। यहाँ के रजिस्टर्ड जीआई टैग्स में कौन-कौन से हैं देखिए इंपॉर्टेंट। एक देखो फ्रेंड ये ध्यान रखो, Balaram Pakram saris and fine cotton fabrics, ये एग्जाम में पूछते हैं। पालाकद्दनम मट्टा राइस, ये भी कहाँ से है? केरल से। अब देखो फ-, अ, इंडिया में पहली की बात हो ही रही है तो कुछ फर्स्ट इन इंडिया जो current affairs से रिलेटेड है उनको रिवाइज करते हैं। अब वाटर प्लस सिटी की अगर हम बात करें तो इंदौर को डिक्लेयर किया गया था इंडिया की पहली water plus certified city. India का जो पहला ड्रोन फॉरेंसिक लैब है ये कहाँ पे सेटअप किया गया? केरल में। इंडिया के टॉलेस्ट एयर प्यूरीफायर टावर को इंस्टॉल किया गया है चंडीगढ़ में। टाटा स्टील के द्वारा कमीशन किया गया इंडिया का पहला प्लांट जो कि सी ओ टू को कैप्चर करेगा। इसके अलावा देखो आई I T Madras ने डेवलप किया नियोबोल्ट, ये इंडिया की पहली इंडिजीनियस मोटराइज्ड व्हीलचेयर व्हीकल है। देन काजीरंगा जो नेशनल पार्क है और ये कहाँ पर है? असम स्टेट में। ये इंडिया का पहला नेशनल पार्क बना जहाँ पे सैटेलाइट फ़ोन्स को यूज़ किया जा रहा है। तो फ्रेंड्स ये आपकी Important news हैं।
अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। Who has been appointed to discharge the functions of the governor of West Bengal in addition to his own duties? यानी पश्चिम बंगाल के राज्यपाल के कार्यों के निर्वहन के लिए अपने स्वयं के कर्तव्यों के अलावा किसे नियुक्त किया गया है? तो फ्रेंड्स यहाँ पे ध्यान रखिएगा ला गणेशन, क्योंकि देखिए जो वेस्ट बंगाल के जो गवर्नर हैं उन्होंने क्या किया है, रिज़ाइन किया है। और वेस्ट बंगाल में वैसे गवर्नर कौन थे ये भी ध्यान होना चाहिए हमें, जगदीप धनखड़। जगदीप धनखड़ ने देखिए अभी अपने पोस्ट से रिज़ाइन किया है। तो जो मणिपुर के गवर्नर हैं ला गणेशन, उन्हें यहाँ पर एक्स्ट्रा जो है वर्क दिया गया, आप ऐसे कह लीजिए उनको एक्स्ट्रा चार्ज दिया गया है। प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद जी ने वेस्ट बंगाल के जो गवर्नर हैं जगदीप धनखड़, उनका रेजिग्नेशन एक्सेप्ट कर लिया, जिन्हें उपराष्ट्रपति चुनाव के लिए सत्तारूढ़ जो रूलिंग नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस है उसके उम्मीदवार के रूप में उन्हें नामित किया गया है। और धनखड़ जो है ये गवर्नर बने थे यहाँ के 2019 में। आप देखो वेस्ट बंगाल से रिलेटेड कुछ फैक्ट्स की बात करें तो वेस्ट बंगाल में वैसे सीएम कौन है ये आप सभी को ध्यान होगा, ममता बनर्जी। वेस्ट बंगाल में लोकसभा सीट है 42, राज्यसभा सीट है 16। यहाँ का स्टेट एनिमल है फिशिंग कैट, स्टेट बर्ड है white throated kingfisher. Important national park में है बक्सा टाइगर रिजर्व, इसके अलावा देखिए जल्दापारा और ये ध्यान रखिएगा सुंदरवन, ये सभी इंपॉर्टेंट है आपके वेस्ट बंगाल से। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है देखो, which two states sign an agreement to end the decade old border dispute. यानी बहुत दशकों से जो पुराना बॉर्डर डिस्प्यूट चल रहा है उसको समाप्त करने के लिए कौन सी दो स्टेट ने एक समझौते पर हस्ताक्षर करी हैं? राइट आंसर है फ्रेंड्स असम और अरुणाचल प्रदेश की गवर्नमेंट के द्वारा जो है ये समझौता किया गया। ये समझौते को देखो नामसाई डिक्लेरेशन बोला गया है क्योंकि अरुणाचल प्रदेश में एक जगह है नामसाई जहाँ पे इस एग्रीमेंट को साइन किया गया, उसके बाद ही इसका नाम पड़ गया नामसाई डिक्लेरेशन। तो ये पूछ सकते हैं कि नामसाई घोषणा किन दो स्टेट के बीच में हुई, क्वेश्चन ऐसे भी बन सकता है। इस एग्रीमेंट के तहत देखिए दोनों राज्यों में जो डिस्प्यूटेड विलेजेस हैं वो उनकी जो संख्या वो 123 के बजाय 86 तक सीमित करने और 15 सितंबर 2022 तक बाकी जितने भी डिस्प्यूटेड विलेजेस हैं उनकी जो भी प्रॉब्लम्स होगी उन सभी को सॉल्व करने का यहाँ पर निर्णय लिया गया। मतलब पूरी तरीके से जो डिस्प्यूट चल रहा है, जो विवाद चल रहा है, उसको ख़त्म करने का यहाँ पर इस समझौते में फैसला लिया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, who has been appointed as a non independent non executive director of IndiGo? तो इंडिगो के गैर स्वतंत्र गैर कार्यकारी निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर है फ्रेंड्स मेलेवेतिल दामोदरन। तो इन्हें अभी इंडिगो के non independent non executive director पद पे अपॉइंट किया गया। ये एक रिटायर्ड आईएएस ऑफिसर हैं और इससे पहले देखिए 2005 से लेकर 2008 तक ये सेबी के चेयरमैन पद पर ये कार्यरत थे। He is widely acknowledged at one of the India's foremost champions of corporate governance. तो आपको सिंपल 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 ध्यान रखना है कि इंडिगो के अभी जो कि एक प्राइवेट एयरलाइन कंपनी है और इसके अभी हाल ही में non independent non executive director कौन बने हैं? मेलेवेतिल दामो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who has been appointed as a new MD and CEO of the National Stock Exchange? तो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के जो नए एमडी और सीईओ बने हैं उनका नाम है आशीष कुमार चौहान। तो फ्रेंड्स याद रखिएगा ये बने हैं मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ। अब देखिए इन्होंने किसको सक्सीड किया है, तो विक्रम लिमये के स्थान पर ये अपॉइंट हुए हैं। जो मिस्टर चौहान हैं, आशीष कुमार चौहान, ये करंट में एमडी और सीईओ थे बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के, लेकिन अब ये एमडी और सीईओ बनाए गए हैं नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में। ये जाने जाते हैं father of India's financial derivatives के नाम से। तो इम्पॉर्टेंट पॉइंट है ये, ध्यान रखिएगा। Father of India's financial derivatives के नाम से कौन जाने जाते हैं, तो आपका आंसर होगा आशीष कुमार चौहान। कुछ और अपॉइंटमेंट्स की बात करते हैं तो देखिए अभी राजेंद्र प्रसाद ये मैनेजिंग डायरेक्टर बने हैं National High Speed Rail Corporation Limited के। इसके अलावा मुस्तफ़िज़ुर रहमान ये बांग्लादेश में हाई कमिश्नर बने, मतलब इंडिया में बांग्लादेश के हाई कमिश्नर बनी हैं। आर के गुप्ता डेप्यूटी इलेक्शन कमिश्नर बने। संदीप कुमार गुप्ता नेक्स्ट चेयरमैन बने हैं किसके? गेल के। तो फ्रेंड्स ये इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स हैं जिससे कि हमारा अच्छे से रिवीजन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, who has won the women single title of the Singapore Open badminton tournament? हाल ही में देखो जो सिंगापुर ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट हुआ उसमें वुमेन सिंगल का टाइटल किसने जीता है? आंसर हो जाएगा पीवी सिंधु। तो फ्रेंड्स ध्यान रखेंगे इसमें उन्होंने सिंगापुर की जो फाइनलिस्ट रही वांग जी यी, इन्हें फाइनल में उन्होंने डिफीट किया। अब देखो फ्रेंड्स सिंधु, अगर हम पीवी सिंधु की बात करते हैं तो 2022 में इन्होंने तीन टाइटल्स और भी जीते हैं, मतलब तीन टाइटल जीत लिए टोटल। एक तो है स्विस ओपन, सेकंड देखो है सैयद मोदी इंडिया इंटरनेशनल, ये भी इन्होंने जीता, और अब इन्होंने सिंगापुर ओपन में वुमेन सिंगल का टाइटल जीता है। तो ये हमें ध्यान रखना है क्योंकि इस इस बार जो जो टाइटल जीते हैं उनमें से कोई सा भी आपके एग्जाम में पूछ सकते हैं।
अगला क्वेश्चन है, who has won the fifteenth international chess open Parachin held in Serbia? तो सर्बिया में आयोजित पंद्रहवां अंतर्राष्ट्रीय शतरंज ओपन पैरासिन ये किसने जीता है? तो यंग इंडिया के जो ग्रैंड मास्टर हैं आर प्रज्ञानंद, इन्होंने जो है ये टाइटल जीता है। इसमें सेकंड स्पॉट पे रही हैं अलेक्जेंडर प्रेडिके, लेकिन आपको ये नहीं ध्यान रखना है कि सेकंड प्लेस पे कौन रहा, ये नहीं पूछेंगे। या तो पूछेंगे कि कौन जीते हैं और एक पूछ सकते हैं कि इसका आयोजन कहाँ पे हुआ है, तो सर्बिया में जो है वो इसका आयोजन किया गया। फ्रेंड्स, ये थे हमारे आज के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। Now time आता है हमारा रिवीजन करने का, यानी कल वाले क्वेश्चन का हम क्विक से आपका एक टेस्ट लेंगे, तो आप लोग साथ ही साथ में अपने आंसर्स को खुद से मार्क करते रहिएगा। तो चलिए पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। Which country's Met Office has issued the first ever red warning declare a national emergency? देखो यहाँ पे नेशनल इमरजेंसी क्यों डिक्लेयर किया गया था? क्योंकि जो टेम्परेचर है यहाँ पे पहली बार 40 डिग्री सेल्सियस तक पहुँच गया। और कंट्री कौन सी है? United Kingdom is the right answer. अगला क्वेश्चन है, department of consumer affairs has launched dash mascot for empowering consumer rights. Mascot का नाम क्या है? जागृति। इसके बाद देखिए हु अमंग the following जिन्होंने लॉन्च किया है fourth P seventeen A stealth frigate और इसका नाम है दूनागिरी, इसे कोलकाता में लॉन्च किया गया। ये लॉन्च किसने किया है? डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह जी ने। इसके बाद which telecom company has completed a successful trial of the India's first five G private network? तो इसका सफल परीक्षण कौन सी कंपनी ने किया? आंसर हो जाएगा Bharti Airtel. Which statutory body has launched the knowledge portal for Khadi to provide design directions to the Khadi institutions? इसे लॉन्च किया है Khadi and village industry commission ने। Which city, कौन से शहर को डिक्लेयर किया गया first cultural and tourism capital of Shanghai cooperation organisation? तो वाराणसी को डिक्लेयर किया गया है पहली सांस्कृतिक और पर्यटन राजधानी। अगला है N H P C limited ने साइन किए हैं दो M U for the development of pilot green hydrogen technologies. तो ये दो एम यू साइन किए गए हैं लेह और किसके बीच में? लेह और कारगिल के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन से राज्य की सरकार ने खुद की पुलिस एप्लीकेशन और ई फायर सर्विस को लॉन्च किया?
सही आंसर है फ्रेंड्स उत्तराखंड। अगला क्वेश्चन है, कौन सा बैंक पहला प्राइवेट बैंक बना जिसने कंप्लीट किया technical integration with the new e filing portal of the income tax department? Right answer है कोटक महिंद्रा बैंक। और कोटक महिंद्रा बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो याद रखेंगे मुंबई में। इसके बाद देखिए, who has been felicitated with Mother Teresa memorial awards for social justice. तो देखिए इस बार जो ये अवार्ड है ना दो लोगों को मिला है, एक तो नाम है दिया मिर्जा और सेकंड नाम भी आपको ध्यान रखना है अफरोज़ शाह। इन दोनों को ही मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड से सम्मानित किया गया। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे कंप्लीट क्वेश्चंस। Now time आता है स्टैटिक जीके के क्वेश्चंस को कवर करने का। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने साइंस से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस रखे हैं जो कि एग्जाम में बार-बार पूछे गए हैं, तो चलिए इन्हें देख लेते हैं। Albert Einstein was awarded the Nobel Prize for. देखिए एल्बर्ट आइंस्टाइन को नोबेल प्राइज़ मिला, लेकिन किसके लिए मिला? उनके फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के कारण, जो उन्होंने ये एक्सपेरिमेंट किया फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का, उसके लिए उनको नोबेल प्राइज़ मिला। इलेक्ट्रिक मोटर जो है ये इलेक्ट्रिक एनर्जी को किस में कन्वर्ट करती है? तो ये इलेक्ट्रिक एनर्जी को कन्वर्ट करती है मैकेनिकल एनर्जी में। इसके बाद देखिए रॉबर्ट कोच, इन्होंने इन्वेंट किया है किसका? इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप का। What is used in nuclear reactor as a moderator? It is also known as heavy water. तो न्यूक्लियर रिएक्टर में एज अ मॉडरेटर किसका यूज़ किया जाता है? तो आंसर है ड्यूटीरियम ऑक्साइड, इसका फॉर्मूला है D two O. Which metal is in liquid state as a room temperature? तो रूम टेम्परेचर पर कौन सी मेटल है जो कि लिक्विड स्टेट में रहती है? तो वो है gallium. What is known as artificial silk? Artificial silk किसे कहते हैं? तो आपका आंसर होगा rayon. The chemical name of washing soda is. Washing soda का जो केमिकल नाम है उसे कहते हैं सोडियम कार्बोनेट। तो इस तरीके के क्वेश्चन देखिए आपके एग्जाम में बहुत पूछते हैं, इनको ध्यान रखिएगा। अगला है what is the chemical name of chromic acid? तो इसका केमिकल नेम है chromium trioxide. Chemical name of picric acid, picric acid का जो केमिकल नेम है वो है ट्राई नाइट्रोफिनॉल। तो फ्रेंड्स ये हमें ध्यान रखने हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। कल मैंने आप लोगों से क्वेश्चन पूछा था कि जो हरियाली महोत्सव है इसे कहाँ पे शुरू किया गया? न्यू दिल्ली में। सेकंड क्वेश्चन में जो उन्हें पद्मश्री से सम्मानित किया गया था वो था 2020। तो आज मैंने काफ़ी सारे कमेंट रखे हैं क्योंकि मुझे बहुत अच्छा लगा फ्रेंड्स कि आप लोग कमेंट कर रहे हैं। इसका मतलब ये नहीं कि आप छोटा करें बड़ा करें, कमेंट डजेंट मैटर, सिर्फ आप कमेंट करें, इससे क्या होगा आपकी नॉलेज में ही इंक्रीजमेंट होगी। तो आज के कमेंट है Pratika Bhasin, Sunil Malagi, Abhishek Singh, back street Kahna, Simran, A A T S and Chandan Pradhan. तो friends thank you so much कि आप लोगों ने कमेंट किया है। तो अब आज का होमवर्क क्वेश्चन आप लोगों के लिए, where has India's first community music inaugurate inaugurated to preserve cultural heritage. तो सांस्कृतिक विरासत को संरक्षित करने के लिए भारत का जो पहला कम्युनिटी म्यूजियम है इसका उद्घाटन कहाँ पर किया गया। अब देखो फ्रेंड्स, आपको यहाँ पे ना स्टेट भी दे रखी है, तो मैं आपसे आज ये उम्मीद कर रही हूँ, आपसे ये आशा कर रही हूँ कि आप उस स्टेट के बारे में थोड़ी सी नॉलेज शेयर करें, यानी सीएम कौन है, गवर्नर कौन है, कैपिटल क्या है वहाँ की, या जो भी आप लोगों को नॉलेज है स्टेट के बारे में वो सभी आप लोग शेयर ज़रूर करें। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की क्लास जिसमें हमने सभी कॉन्सेप्ट को बहुत ही डिटेल वाइज स्टडी किया, साथ ही में रिवीजन किया, स्टैटिक जीके के क्वेश्चंस करे। तो ओवरऑल आपको एक कंप्लीट पैकेज इस video से मिल जाता है। बस मैं फ्रेंड्स आपसे आशा करती हूँ कि प्लीज़ video को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें video को ज़्यादा से ज़्यादा, और अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि हम इस फैमिली को और भी ज़्यादा ग्रो कर सकें, ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमसे जुड़ सकें। Thank you so much guys for watching this video.